Q4 है, रीप्रिजन करना है रूट 9.3 on the number line, तो उसको देखने से पहले वीडियो को लाइक कर दो, अभी एन चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो. So, देखो, सबसे पहले आपको क्या ध्यान रखना है, कुश्चन में हमें यूनिट गिवन नहीं है, So, हम चाहे inches में draw करें, या फिर centimeter में, या फिर meter में, बट हमारे लिए, जो centimeter है, वो सबसे छोटा unit है, तो हम इसमें draw कर सकते हैं, इसके लिए ज़्यादा space की ज़रूत नहीं पड़ेगी. So, पहले हम 9.3 centimeter की length draw करेंगे, So, यहाँ से 9.3 centimeter एक length draw करी मैंने, देख सकते हैं, ठीक है, So, हम यहाँ पे लिखेंगे A, और ये B, A और B की length जो है, हमें पता है 9.3 centimeter है, राइट, So, यहाँ पे 9.3 मैंने लिख दिया, आप चाहते हैं centimeter लिख दो, ठीक है, उसके बाद क्या कर करना है, बी पॉइंट से हमें एक unit, एक centimeter और length draw करनी है, जिसका नाम हमें C, ठीक है, So, मैंने यहाँ पे, एक unit और draw करी, यहाँ पे देख सकते हैं, इसका नाम मैंने C, राइट, उसके बाद क्या करना है, आपको, एक compass लेना है, ठीक है, अब यहाँ से हमें perpendicular bisector draw करना है, तो perpendicular bisector को draw करने का simple सा दरीका होता है, आपको जो यह length है, यह जो पूरी length है, 9.3 cm और यह 1 cm, इसका हमें half से ज्यादा, मतलब आ देए, यहाँ पे होगा, half something, इसे थोड़ा से ज्यादा लेके हमें एक cut लगाना है, So, यहाँ पे मैंने cut लगाया, और एक नीचे भी cut लगाया, ठ यहाँ पे cut लगाना, इसे क्या है, हमें perpendicular bisector मिल जाएगा, जब आप इसकी length को measure करोगे, तो आपको exact एगा half, right, So, यह इसका perpendicular bisector हो गया, अब क्या करना है, यह जो point है, यह हमारा o center हो गया, एक तरीके से, ठीक है, यहाँ पे o लिखा मैंने, So, यहीं पे यह आपको यह compass रख के, एक D बना देना है, इस पे पूरा, इस तरीके से, इस पे रखोगे, क्योंकि यह half-half हो गया है, तो यह मिलेगा, बिल्कुल यहाँ पे आके, तो यह मैंने यहाँ पे D बना दिया, अब क्या करना है, यह जो B point था ना, हमारा यहाँ पे, यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे रखो, आप चाहो तो उस तरीके से कट करके भी कर सकते हो, अदर्वाइस, ऐसे ही कर दो, तो यहाँ पे 90 हो रहा है, यहाँ पे, यहाँ तक लाइन ड्रॉ करोगे, तो यह इसको क्रॉस कर रहा है, तो इसका मतलब, सो यह हमने 90 डिगरी का पर्पिंडिकुलर बना दिया, यह हमारा 90 डिगरी का होगे, उसके बाद आपको क्या करना है, यह जो यह O है, यहाँ पे हमने A, B, C, तो यहाँ पे हम इसको D बना देंगे, O और D को हमें जॉइन कर देना है, तो उसके लिए मैं यहाँ पे O और D को साथ ही साथ आपको क्या करना है, यह वाली जो लेंध है इसको थोड़ा सा इंक्रीज कर देना है, थोड़ा सा आप चाओ तो कितना भी कर दो, बट में यहाँ पे थोड़ा सा कर रही हूँ, अब देखो क्या करना है, 9.3 को रिप्रेजेंट करने के लिए, आपको यह जो ले बना देना है इस इस वाली लाइन से लेकर हमें यहां पर जहां पी यह बाइसेक्ट करेगा वह हमारा 9.3 हो जाएगा आप इस पॉइंट को यहां पर लिख दो और पी हमारा जो है रूट 9.3 हो गया तो देखो अब समझने के लिए हमने यह तो बना लिया 9.3 को रिप्रिजन कर दे लेकिन हम समझेंगे कि यह वाली लेंध क्या सच में 9.3 है या नहीं देखो ध्यान से सुनो यह हमने चो लाइन करी थी 9.3 सेंटिमेटर की a b और हमने एक सेंटिमेटर, यह भी द्वा करी थी तो यह कितना वो गया 10.3 हो गया और जब OC और AO बराबर है ठीक है मैं आ लिख दूरू A O equals to OC अब ध्यान से सुनो जब यह वाली लेंथ और यह वाली लेंथ 5.5 है तो यह भी तो 5.5 ही होगा क्योंकि एक semi circle है अगर मैं इस circle को complete करती हूँ तो center से कोई भी line अगर हम circumference तेंग ड्रॉ करते हैं तो वह radius होता है अगर यह भी तो radius ही हो गया तो यह भी तो अगर यह 5.5 है तो यह भी 5.15 हो जाएगा क्योंकि यह radius है यह 5.15 हो गया और यह पूरा OC हमारा 5.15 हो गया लेकिन इसकी length कितनी होगी 4.15 कैसे क्योंकि यह 1 cm रिमूव कर दिया OC जो है वर 5.15 थी तो हमारे OB कितना होगा यहां पर लिख दो OB कितना हो जाएगा 4.15 अब ध्यान से सुनो यह हमारा hypertunious है यह हमारा base है OB बेस है तो यहां पर लिखो OD equals to 5.15 जहां पर मैं समझा रही हूँ 5.15 और हमने इसको क्या माना है hypertunious राइट OB हमारा क्या है base है OB कितना है 4.15 जो कि हमारा क्या है base है हमें यह find out करना है DB ठीक है DB हमें क्या find out करना है यह हमारा perpendicular है जो कि हमें नहीं पता सो simple सा formula होता है देखो write down triangle ODB ठीक है triangle ODB में हमें क्या निकालना है DB है ना DB तो निकालना है so DB equals to क्या हो जाएगा root OD का square minus OB का square अब मैं दिखाती हूँ कैसे यह जो length है यहां पे यह hypertunious है यह base है यह perpendicular सो हमने तो यही पढ़ा है ना हाइपर्टिन्यूस का square equals to होता है base का square plus perpendicular का square ठीक है हाइपर्टिन्यूस equals to हो जाता है रूट यह square है रूट लग जाएगा P square plus B square लेकिन इन केस आपको एक चीज़ गिवन नहीं है हाइपर्टिन्यूस गिवन है base गिवन नहीं है यह फिर perpendicular गिवन नहीं है तो यह यहां पे आएगा यह अंदर चला जाएगा तो वही यही निकलेगा हमें आंसर ठीक है इस केस में हम क्या कर देते हैं हमें लेटसे हमें क्या परपिंदिकुल निकाला तो P square 2 हो जाएगा हाइपर्टिन्यूस का square माइनस base का square सो यहां पे मैंने वही लिखा है तो यह मैंने आपको समझाने के लिए बताया अब यहां पे simple सा question क्या है हमें यह बताना है कि यह जो हमने draw किया है क्या यह 9.3 cm है या नहीं सो देखो O D हमने क्या find out किया 5.15 का square माइनस 4.15 का square O B हमें 4.15 है आपको figure मैंने यहां बता दिया अब देखो हमें बता है A square माइनस B square का formula क्या होता है A plus B और A minus B तीक है इसी formula को इसमें बुट करेंगे तो हम क्या लिखेंगे एक बार A minus B A plus B 5.15 plus 4.15 और दूसरे में 5.15 minus 4.15 अब क्या हो जाएगा इनको plus करोगे तो आएगा 5 plus 4 9 9.30 ठीक है और यहां पे इसको subtract करोगे तो हमें मिलेगा 1 अगेन हमारा क्या है 9.30 क्या था हमारा db की value हमारे पास क्या है 9.3 cm ठीक है जब यहां से आप draw करोगे तो यह semi circle होगे अगर यह 9.3 है तो यह भी 9.3 cm होगा ठीक है आपको यह समझ में आए होगा कि 9.3 को number line पे कैसे represent करते हैं वन मोर चीज़ देखो यहां पे जो मैंने आपको semi circle बोला ना तो आप यहां पे semi circle ला consider करके पूरा circle करो अगर मैं इस वाले line को 4 यू ड्रॉ करती हूँ ठीक है 9.3 जहां पे represent किया है तो यह पूरा circle हो जाएगा और पूरे circle में center से circumference कोई भी line ड्रॉ करोगे तो सबकी length सेम होगी तो वही कहने का मतलब था आप उसको circle consider करना जो मैंने semi circle बोल दिया सिर्फ यह हैं यहां वाले और यह चीज़े तो मैंने आपको समझा दी थी ठीक है आपको समझ में होगा पूरा चीज अच्छे से समझाया है जो हाइपर तुनियूस बेस पर्पेंडिकुलर पर्पेंडिकुलर को आप हाइट भी समझ सकते हो यह पाइधा गोरें ट्रिपलेट होता है आपको आपने एट क्लास में पढ़ा होगा अगर कोई भी प्रोब्लम है तो प्लीज कमेंट करना मैं जरूर उसका रेपलाई दोंगी एंड वीडियो को लाइक कर दो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दो नेक्स्ट वीडियो में मैं जो कोई नमबर फाइफ है उसको रेशनलाइज करने का है इसको करने वाली हूं ठीक है बाई बाई